Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं पनीर के परांठे। सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद होते हैं। तो चलिए फिर देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये रेसिपी अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने पनीर लिया है, इसको हाथों से ही मैश कर दिया। आप इसे ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हैं। तो जितने परांठे आपको बना, बनाने हैं उसी के अकॉर्डिंग आप इसमें पनीर का इस्तेमाल कीजिए। तो मैं तो बनाने वाली हूँ दो। और देखिए अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये कटी हुई हरी मिर्च और कटा हुआ अदरक। फ्रेंड्स, ग्रेट करके अदरक डालने की बजाय अगर आप चॉप करके अदरक या जिंजर डालते हैं ना, उसका फ्लेवर कई गुना बढ़ जाता है। साथ में डालते हैं इसमें कटा हुआ हरा धनिया। तो मेरे मुंह में तो अभी ही पानी आने लग गया है, परांठा भी बना नहीं है, लेकिन मुझे बहुत पसंद है Paneer Ka Paratha. तो चलिए अब इसमें डालते हैं कुछ मसाले, जिसमें मैं ले रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। साथ में इसमें डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, ये भी टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए क्योंकि हरी मिर्च भी इसमें गई है। अब डालूंगी थोड़ी सी हल्दी पाउडर यानी कि टर्मरिक पाउडर कलर के लिए। अब डालना है इसमें अजवाइन यानी कि कैरम सीड्स, वन फोर्थ टी स्पून के करीब डाल दीजिएगा। साथ में डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर यानी कि कोरिएंडर पाउडर और थोड़ी सी इस तरह से कसूरी मेथी आप इसमें ऐड कीजिए। अब सभी चीज़ों को करना है अच्छी तरह से मिक्स। और फ्रेंड्स, आटा मैं पहले से ही लगा कर रख चुकी हूँ, बिल्कुल सॉफ्ट आटा लगाया है, जिस तरह से सिंपल रोटी परांठे बनाते हैं। तो सॉफ्ट आटा लगाने से क्या होता है, हमारे भरवे परांठे ना बहुत आसानी से बेल जाते हैं। तो सभी चीज़ें होगी आपस में मिक्स। तो अब देर किस बात की है, स्टार्ट करते हैं परांठा बनाना। तवा मैंने रख दिया है फ्लेम ऑन करके और पेड़े बना लिए हैं। तो ये लीजिए, थोड़ा सा हाथों से फैलाकर इसे थोड़ा सा बेल भी लेते हैं। अब इसमें डालेंगे हम पनीर की स्टफिंग। तो अच्छी खासी भरकर इसमें मैं डालने वाली हूँ, ये लीजिए। और इसे करेंगे अब बंद, अच्छी तरह से बंद करेंगे और जो एक्स्ट्रा आटा ऊपर रह जाएगा उसे हम निकाल देंगे। ये लीजिए, अब इसे थोड़ा सा इस तरह से फैलाएंगे और दबा दबाएंगे क्योंकि इसकी जो स्टफिंग है चारों तरफ फैल जाएगी, ठीक है ना। अब सूखा आटा लगाएंगे और इसे बेलना स्टार्ट करेंगे। देखिए हाथों से ही फैलना स्टार्ट हो गया, देख रहे हैं ना आप, इतना सॉफ्ट आटा मैंने लगाया है। अब बेल लेते हैं इसे। तो बच्चा भी इसे आसानी से घर पर बना सकता है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है, कुछ भी नहीं है। पनीर के परांठे सभी को बहुत टेस्टी लगते हैं, तो आप इस तरह से एक बार ट्राई कीजिएगा। लीजिए, और तवा हो गया है गरम, मीडियम फ्लेम मैंने तवे की की है, तो एकदम से हाई फ्लेम पर मत बनाइएगा क्योंकि ऊपर से कलर आ जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाता है सारा मटेरियल। तो लीजिए अब डालते हैं तवे के ऊपर, और जब तक ये सिकता है तब तक हम दूसरा परांठा भी बेल कर तैयार कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी simple simple easy easy videos मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो काफ़ी सारी स्टफिंग देखिए मैंने फिर इसमें भर दी है और करेंगे इसे बंद। ये लीजिए, एक्स्ट्रा आटा निकाल लेंगे और इसे अच्छी तरह से हाथों से दबाते हुए फैलाएँगे ताकि चारों तरफ पनीर की स्टफिंग फैल जाए। और इसे भी टर्न करते हैं। ये लीजिए, बहुत सॉफ्ट हमारा पराठा बनेगा फ्रेंड्स। जैसे ही मैंने टर्न किया मुझे पता लग गया बहुत ही सॉफ्ट हमारा पराठा बनेगा। चाय के साथ आप इसे एंजॉय कीजिए, मज़ा ही आ जाएगा। बाकी आपकी मर्ज़ी है, आप जिसके साथ मर्ज़ी से एंजॉय कर सकते हैं। दही के साथ खा सकते हैं, अचार के साथ खा सकते हैं, मक्खन के साथ खा सकते हैं, देसी घी लगाकर इसे आराम से खा सकते हैं। जैसी आपकी इच्छा आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो लीजिए, हमारा दूसरा पराठा भी हमने बेल कर कर लिया है तैयार। अब हम देखते हैं इस पराठे का क्या हाल है। तो ये भी अभी सिक रहा है, तो सिकने देते हैं इसे। तो लीजिए, एक दूसरी सब तरफ से भी ये सिक गया है। और देखिए, और जैसे ही ये हम इसके ऊपर लगाएंगे घी और ये हो जाएगा तैयार। ये देखिए, तो कितनी देर लगती है, ज़रा भी देर नहीं लगती है। फटाफट से हमारे परांठे बनने हो गए हैं स्टार्ट। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से फूल गया फ्रेंड्स परांठा, देख रहे हैं ना आप। बस इसे हल्के हाथों से इस तरह से थोड़ा आगे पीछे हम घुमाएंगे और इसे करेंगे टर्न और थोड़ा सा और सिकने देंगे। ये लीजिए, देख रहे हैं ना आप कितना ज़बरदस्त हमारा पराठा बनके तैयार हुआ है, देख रहे हैं ना। तो चलिए अब देर किस बात की है, रखते हैं इसे प्लेट के ऊपर और दूसरा पराठा भी इसी तरह से सेक लेंगे। ऊपर से तो बहुत क्रिस्पी बना है, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। तो चलिए दूसरा पराठा भी डालते हैं तवे के ऊपर और इसे भी सेक लेते हैं। तो आप फटाफट से लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए जब तक दूसरा पराठा सिकता है। ये लीजिए, अब इसके ऊपर भी लगाते हैं घी। ये देखिए, खुशबू बहुत ज़बरदस्त आ रही है।
ये देखिए, ये भी फूल गया है, देख रहे हैं ना आप। तो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही सिंपल रेसिपी है फ्रेंड्स, इस तरह से ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत ही ज़बरदस्त ये परांठे लगने वाले हैं। तो मैं इसे सर्व कर रही हूँ बटर के साथ। ये देखिए, देख रहे हैं ना कलर कितना ज़बरदस्त आया। तो मैं आपको एक थोड़ा सा ना तोड़ कर भी दिखाती हूँ। ये देखिए पनीर की स्टफिंग देखिए किस तरह से चारों तरफ फैली हुई है, देख रहे हैं ना आप। ये देखिए, ये देखिए ना, थोड़ा सा मैं और दिखा देती हूँ, ये लीजिए। तो फ्रेंड्स मैं तो करने वाली हूँ इसे एंजॉय, और आप भी अब देर मत कीजिए, फटाफट से उठिए और इस पनीर के परांठे को घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। ये आपकी इच्छा है, आपको किसके साथ एंजॉय करना है। मैं तो बटर के साथ इसे एंजॉय करने वाली हूँ। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए।